मैं कह रहा हूं कि कहीं ना कहीं जो छोटी कमी रही उसको दूर किया जाता, ठीक से कैंपेन को और धार दी जाती, तो मैं समझता हूं कि रिजल्ट हमारा जो थोड़ी कमी रह गई, कहीं ना कहीं जो सीटें कम रही है उसमें भी जो पार्टी आला कमान की अवमानना पीछे हुई उसका बहुत बड़ा एक जो संदेश जो लोगों के बीच गलत गया, उसका उसी की वजह से मुझे लगता है कि जो सीटें हम कम रह गए वो उसी की वजह से हुआ है। जो विकास की राह पे कांग्रेस पार्टी इस देश को लेकर आई, तो मैं समझता हूं कि आला कमान और कांग्रेस पार्टी इस हाथ के निशान के बिना कोई ये सोचे कि मैं अपने दम पे कुछ कर सकता हूं, तो मैं मानता नहीं कि कुछ कोई कुछ है क्या।
आप जीत गए लेकिन पार्टी हार गई, क्या कारण मानते हैं?
देखिए, पार्टी की सत्तर सीटें,
Mukesh Bhakar जी उम्मीद थी इतने वोटों चुनाव जीत जाएंगे आप।
हाँ, जिस तरह से पाँच साल सेक्टर में रहे, लोगों का प्यार मिला, आशीर्वाद मिला, तो मुझे भरोसा था कि एक अच्छे मार्जिन से मैं वहाँ चुनाव जीतूंगा। और जिस तरह से लाडनू का चुनाव रहा, एक आपराधिक तत्वों के बीच और जिस तरीके की षड्यंत्र, जिस तरीके की वहाँ साजिशें हुई, उसके बावजूद भी लोगों ने पिछली बार मुझे पैंसठ हजार वोट दिए, इस बार मुझे अट्ठानवे हजार वोट देकर वापस विधानसभा भेजा है। तो मैं सर्वप्रथम तो मेरे लाडनू वासियों का, आ, सभी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने भरोसा करके मेरे पे वापस एक विपरीत परिस्थितियों के चुनाव में मुझे जिताकर भेजा है। तो सर्वप्रथम मैं जनता जनार्दन का, लाडनू वासियों का, कार्यकर्ताओं का मेरी ओर से सबसे सबका धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। और अभी हमारी मीटिंग है पार्टी की, और अंदर जाके देखते हैं कि किस तरीके की रणनीति, क्या आगे का एजेंडा है, और उसके बाद आप लोगों को बताएंगे कि आगे की क्या रणनीति रहने वाली है, किस तरीके से आगे पार्टी वापस लोगों के बीच जाने वाली है।
मुकेश जी, 25 सितंबर 2022 को जो बैठक हुई वो भी पूरी नहीं हो पाई और पिछले 14 महीने में कांग्रेस बिना विधायक दल की बैठक के चली गई सरकार से।
कितना चैलेंज था इस बार?
उम्मीद की जाए अब जो विधायक दल आएगा वो पार्टी आलाकमान के आदेश मानेगा।
देखो, पार्टी आला कमान की तो सबको माननी पड़ेगी, क्योंकि पार्टी आला कमान ही है जो इस पार्टी को चला रहा है। और हम सब लोग, कोई भी ये गलत फहमी पाले, Mukesh Bhakar पाले या कोई भी व्यक्ति गलत फहमी पाले कि मैं अपने दम पर जीत के आया हूं, तो उसको गलत फहमी नहीं पालनी चाहिए। पार्टी आला कमान, गांधी परिवार, खड़गे साहब, कांग्रेस पार्टी की जो विचारधारा है, इतने लंबे समय से इस देश को जोड़ के रखा, इतने लंबे समय से जो इस देश को प्रेम और भाईचारा कांग्रेस पार्टी ने दिया, जो विकास की राह पे कांग्रेस पार्टी इस देश को लेकर आई, तो मैं समझता हूं कि आला कमान और कांग्रेस पार्टी इस हाथ के निशान के बिना कोई ये सोचे कि मैं आ, अपने दम पे कुछ कर सकता हूं, तो मैं मानता नहीं कि कुछ कोई कुछ है क्या। और आ, पार्टी आला कमान ही सब कुछ है। पार्टी आला कमान को नहीं मानना, मैं समझता हूं कि कहीं ना कहीं जो सीटें कम रही है उसमें भी जो पार्टी आला कमान की अवमानना पीछे हुई उसका बहुत बड़ा आ, एक जो संदेश लोगों के बीच गलत गया, उसका उसी की वजह से मुझे लगता है कि जो सीटें हम कम रह गए वो उसी की वजह से हुआ है।
पार्टी जीत सकती थी, लगता है बहुत बड़ी गलतियां करी थी पिछली बार, इसकी वजह से सत्ता से बाहर हो गए आप लोग।
देखो, जिस तरह से जनता का मन था, जिस तरह से देश का पूरे देश में माहौल, भारतीय जनता पार्टी ने एक सांप्रदायिक माहौल पैदा किया, बेरोजगारी ये मोदी सरकार ने जो मुख्य तौर पर लोगों को दी, और जिस तरीके से देश में बंटवारे की राजनीति हुई, उसके खिलाफ लोग खड़े हैं इस देश के और इस राजस्थान के। और अगर हम लोग थोड़ी मेहनत और करते, ठीक से चुनाव कंट्रोल करके सब लोगों को साथ लेकर चल पाते, तो मैं सोचता हूं कि सरकार में हम सौ प्रतिशत आते, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की कोई लहर इस बार राजस्थान में नहीं थी।
फिर गलतियां कहां पर हुई?
देखो, गलतियां तो चुनाव को हम लोग आ, किस व्यक्ति को जिस तरह से कैंपेन चला उसमें कहीं ना कहीं कम, कमियां रही। हम आ, जिन लोगों को जनाधार था उनको और ज्यादा हमें लोगों के बीच घुमवाना चाहिए था, और ज्यादा मीटिंगें होती, और हम लोग चुनाव को कंट्रोल करके अगर चुनाव लड़ते तो मैं समझता हूं कि और ज्यादा अच्छे नतीजे इस बार राजस्थान में आ सकते थे। और लेकिन फिर भी जो वोट शेयर कांग्रेस पार्टी का है वो एक संतोषजनक है। कहाँ कमियां रह गई उन पर हम अभी अंदर हमारी मीटिंग है, पार्टी का जो ऊपर का आला कमान आ रहा है, जो हमारे प्रभारी आ रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि हर बार हम लोग हार के बाद अगर समीक्षा नहीं करेंगे तो चीजें पार्टी के लिए, सभी लोगों के लिए ठीक नहीं होगी।
एक कारण ये भी बताया जा रहा है कि जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट में दूरियां रही है सरकार बनने के बाद से, वो भी एक बड़ा कारण है।
अब वो तो आला कमान को और जो पार्टी के बड़े लोग हैं उनको इस बात को समझकर, और मैं कह रहा हूं कि कहीं ना कहीं जो छोटी कमी रही उसको दूर किया जाता, ठीक से कैंपेन को और धार दी जाती, तो मैं समझता हूं कि रिजल्ट हमारा जो थोड़ी कमी रह गई, बहुत से जो कैंडिडेट कम वोटों से हारे हैं वो हमारे कैंडिडेट जीत सकते थे। तो कहीं ना कहीं इस पर मंथन की जरूरत है, चिंतन की जरूरत है, और फिर से हम लोग जनता के बीच जाएं, एक मजबूत विपक्ष का, विपक्ष की भूमिका हम लोग निभाएं। इसके लिए हमारे लिए चैलेंज है कि पहले पीछे की चीजों पे समीक्षा हो और फिर हम लोग आगे जाकर जनता के बीच जाएं।